नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे Electrician Theory के 1500 एमसीक्यूज सीरीज का ऑनलाइन टेस्ट नंबर बयालीस के बारे में। इकतालीस पहले अपलोड हो चुके हैं, जिनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से देख लेना अगर अभी तक नहीं देखे हो तो, क्योंकि सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिसमें अपन ने 1150 तक के क्वेश्चन देख लिए थे। अब आज के इस वीडियो में अपन आगे के क्वेश्चंस को देखेंगे, तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह सौ इक्यावन है, निम्न में से सर्वोत्तम सुचालक पदार्थ है। इनमें से सर्वोत्तम सुचालक पदार्थ कौन सा है? ऑप्शन दे रखा चीनी मिट्टी, बी दे रखा है रेजिन, सी दे रखा है ग्रेफाइट, डी दे रखा है इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से सर्वोत्तम सुचालक पदार्थ कौन सा है, फटाफट से बताना है, फटाफट कमेंट करो इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सर्वोत्तम सुचालक पदार्थ है ग्रेफाइट। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है पोल अंतराल अर्थात पिच अंतराल को किस प्रकार परिभाषित किया जाता है? ऑप्शन ए दे रखा है आर्मेचर के अग्र छोर पर दो पोल द्वारा विस्तृत स्लॉटों की संख्या, बी दे रखा है प्रथम कुंडली के आरंभ और इसके अग्रवर्ती कुंडली के बीच की दूरी, सी दे रखा है प्रति पोल आर्मेचर स्लॉट की संख्या, डी दे रखा है आर्मेचर के पीछे के छोर पर एक स्लॉट में चालक की संख्या। तो इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? पोल अंतराल को किस प्रकार से परिभाषित किया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रति पोल आर्मेचर स्लॉट की संख्या। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, एन ई एम ए का पूर्ण रूप क्या है, अर्थात इसका फुल फॉर्म बताना है। तो फटाफट से कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा। एन ई एम ए का फुल फॉर्म क्या होता है, फटाफट से कमेंट करके बताना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा नेशनल इलेक्ट्रिकल मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन। इसका फुल फॉर्म क्या होता है एन ई एम ए का? नेशनल इलेक्ट्रिकल मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक इलेक्ट्रॉन पर गैसों के संचयन को क्या कहा जाता है? हाइड्रोजनीकरण, ध्रुवीकरण, आयनन या समामेलन। तो एक इलेक्ट्रॉन पर गैसों के संचयन को क्या कहा जाता है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों एक इलेक्ट्रॉन पर गैसों के संचयन को कहा जाता है ध्रुवीकरण। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित विकल्पों में से पंच संयोजी अशुद्धि का सही उदाहरण कौन सा है इनमें से? आर्सेनिक, इंडियम, गैलियम या सिलिकॉन। तो इनमें से पंच संयोजी अशुद्धि का सही उदाहरण कौन सा है?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आर्सेनिक। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा तांबे के परमाणु में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? नौ, उन्नीस, उनतीस या उनतालीस। तो तांबे के परमाणु में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा उनतीस होते हैं। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा बेरी प्रकार के ट्रांसफार्मर में चुंबकीय पथों की संख्या कितनी होती है? एक, दो, तीन या अनेक। तो बेरी प्रकार का ट्रांसफार्मर होता है उसमें चुंबकीय पथों की संख्या बताना है, फटाफट से बताओ कितनी होती है। तो दोस्तों बेरी प्रकार के ट्रांसफार्मर में चुंबकीय पथों की संख्या होती है अनेक। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा सीआरओ का हृदय होता है, सीआरओ होता है उसका हृदय कौन सा होता है? दोलित्र, सीआरटी, ऊर्ध्वाधर परिवर्तक या इनमें से कोई नहीं। तो सीआरओ होता है कैथोड रे ऑसिलोस्कोप, उसका हृदय क्या होता है, कौन सा होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सीआरओ का हृदय होता है सीआरटी, अर्थात कैथोड रे ट्यूब। क्या होता है? कैथोड रे ट्यूब। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर में होता है, क्या होता है? निम्न परिवर्तन बलागुण, बी दे रखा उच्च परिवर्तन बलागुण, सी दे रखा निम्न शक्ति गुणांक, डी दे रखा उच्च दक्षता। तो स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर में क्या होता है इनमें से? तो दोस्तों स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर में उच्च परिवर्तन बलागुण होता है। क्या होता है? उच्च स्टार्टिंग टॉर्क होता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है एक रोधित द्वार द्विध्रुवीय ट्रांजिस्टर में अर्थात आईजीबीटी में होता है, क्या होता है? निम्न इनपुट प्रतिबाधा, उच्च इनपुट प्रतिबाधा, शून्य प्रतिबाधा या इनमें से कोई नहीं। तो एक रोधित द्वार द्विध्रुवीय ट्रांजिस्टर में क्या होता है इनमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उच्च इनपुट प्रतिबाधा होता है। क्या होता है? उच्च इनपुट इंपीडेंस होता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है एक सेमीकंडक्टर की प्रतिरोधकता होती है, रेजिस्टिविटी कितनी होती है? ऑप्शन दे रखा है कंडक्टर और इंसुलेटर के बीच, बी दे रखा है इंसुलेटर से अधिक है, सी दे रखा है कंडक्टर के बराबर, डी दे रखा है कंडक्टर से कम। तो एक अर्धचालक होता है उसकी प्रतिरोधकता कितनी होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा कंडक्टर और इंसुलेटर के बीच होती है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा जब दो फेज आपूर्ति को दो फेज स्टेटर कुंडली से जोड़ा जाए तो निम्न में से कौन सा प्रभाव संभव है? ऑप्शन ए दे रखा है एक प्रत्यावर्ती चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, बी दे रखा है एक स्थिर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, सी दे रखा है एक घूर्णन चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, डी दे रखा है इनमें से कोई नहीं। तो जब दो फेज आपूर्ति को दो फेज स्टेटर कुंडली से जोड़ा जाए तो उनमें से कौन सा प्रभाव संभव है? इनमें से कौन सा प्रभाव संभव है?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा एक घूर्णन चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। क्या होता है? एक घूर्णीय चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा बी एच वक्र में बी किसका प्रतिनिधित्व करता है? प्रतिष्टंभ का, चुंबकीय अभिवाह का, चुंबकीय अभिवाह घनत्व का या चुंबकीय क्षेत्र का? तो बी किसका प्रतिनिधित्व करता है बी एच वक्र में? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा चुंबकीय क्षेत्र का। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा यदि एक सिंक्रोनस मोटर अति उत्तेजित होकर चल रही है तो शक्ति कारक क्या होगा? इकाई, पश्चगामी, अग्रगामी या शून्य? तो अगर सिंक्रोनस मोटर एक तुल्यकालिक मोटर अति उत्तेजित होकर चल रही है तो उसमें शक्ति कारक क्या होगा, अर्थात पावर फैक्टर क्या होगा? पावर फैक्टर बताना है कितना होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अग्रगामी होगा। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्न में से कौन सा एक एकीकृत उपकरण है? इनमें से एकीकृत उपकरण बताना है, ampere meter, volt meter, watt meter या एनर्जी मीटर। तो इनमें से एकीकृत उपकरण कौन सा है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा एनर्जी मीटर, जिसे ऊर्जा मीटर भी कहते हैं। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्न में से कौन सा परीक्षण केबल के भूदोष के स्थान का पता लगाने के लिए प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए दे रखा खुला परिपथ परीक्षण, बी दे रखा मुर्रे लूप परीक्षण, सी दे रखा लघु परिपथ परीक्षण, डी दे रखा निरंतरता परीक्षण। तो इनमें से कौन सा परीक्षण केबल के भूदोष के स्थान का पता लगाने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मुर्रे लूप परीक्षण। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्नलिखित में से किस मोटर को कम लागत के रखरखाव की आवश्यकता होती है? इनमें से कौन सी मोटर है जिसको कम लागत के रखरखाव की आवश्यकता होती है, कम मेंटेनेंस की आवश्यकता होती है? ऑप्शन ए दे रखा यूनिवर्सल मोटर, बी दे रखा स्लिप रिंग मोटर, सी दे रखा डीसी सीरीज मोटर, डी दे रखा प्रेरण मोटर। तो इनमें से कौन सी मोटर है जिसको कम मेंटेनेंस की आवश्यकता होती है, कम रखरखाव की आवश्यकता होती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इंडक्शन मोटर। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number D, induction motor को कम रखरखाव की लागत की आवश्यकता होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दे रखा तीन फेज वाली आपूर्ति प्रणाली में किस प्रकार के भू रिसाव सर्किट ब्रेकर का प्रयोग किया जाता है, अर्थात ईएलसीबी का प्रयोग किया जाता है। ईएलसीबी का फुल फॉर्म होता है अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर, अर्थात भू रिसाव सर्किट ब्रेकर भी कह सकते हैं। तो इसमें कौन से का प्रयोग किया जाता है? एकल पोल वाला, दोहरे पोल वाला, तिहरे पोल वाला या चौरे पोल वाला? तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा चौरे पोल वाला, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है कोरक स्क्रू नियम खालिस्तान इंगित करता है बल की चुंबकीय रेखा को, चुंबकीय क्षेत्र को, चुंबकीय अभिवाह को या चुंबकीय अभिवाह घनत्व को। तो इनमें से कोरक स्क्रू नियम किसको इंगित करता है? राइट आंसर बताना है, फटाफट से बताओ इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बल की चुंबकीय रेखा को इंगित करता है। कोरक स्क्रू नियम किसको इंगित करता है? बल की चुंबकीय रेखा को। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा सल्फर हेक्साफ्लोराइड अर्थात S F six circuit breaker की कार्यशील वोल्टेज कितनी होती है? ऑप्शन दे रखा है बाईस के वी से छियासठ के वी, बी दे रखा है एक के वी से बाईस के वी, सी दे रखा है छत्तीस के वी से सात सौ साठ के वी, डी दे रखा है दो सौ बीस वोल्टेज से ग्यारह सौ वोल्टेज। तो S F six circuit breaker होता है उसका कार्यशील वोल्टेज कितना होता है? एस एफ सिक्स का मतलब होता है हेक्साफ्लोराइड सर्किट ब्रेकर। तो फटाफट से बताओ इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, छत्तीस केवी से सात सौ साठ केवी। राइट आंसर यहाँ तैंतीस होगा, मिसप्रिंट है, तैंतीस केवी से सात सौ साठ केवी के लिए होता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है एक ब्रिटिश अश्व शक्ति अर्थात एक ब्रिटिश हॉर्स पावर किसके बराबर होता है? 735.5 वाट के, 746 वाट के, 500 वाट के या 1000 वाट के। तो एक ब्रिटिश प्रणाली में बताना है एक एचपी बराबर कितना होता है, कितना वाट होता है एक एचपी के बराबर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्रिटिश प्रणाली में होता है 746 वाट। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा किस प्रकार के ट्रांसफार्मर का प्रयोग वोल्टेज स्टेबलाइजर के लिए किया जाता है? इनमें से कौन से ट्रांसफार्मर का प्रयोग वोल्टेज स्टेबलाइजर के रूप में किया जाता है? ऑप्शन दे रखा है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, बी दे रखा है स्टेप अप ट्रांसफार्मर, सी दे रखा है आइसोलेटेड सेकेंडरी प्रकार का, डी दे रखा है ऑटो ट्रांसफार्मर। तो इनमें से वोल्टेज स्टेबलाइजर के लिए कौन सा ट्रांसफार्मर प्रयोग किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑटो ट्रांसफार्मर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है एक पूर्ण लोड वाले ट्रांसफार्मर में तांबे का छह एक हजार वाट है तो आधे लोड पर छह की गणना करें, अर्थात आधे लोड पर उसका हानि कितनी होगी, हानि का ज्ञात करना है। ऑप्शन दे रखा है 250 वाट, बी दे रखा है 500 वाट, सी दे रखा है 750 वाट, डी दे रखा है 1000 वाट। तो यहाँ क्या दे रखा है, कॉपर लॉस ज्ञात करना है। 1000 वाट है फुल लोड पर, तो आधे लोड पर कितना होगा, फटाफट से बताओ इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा।
तो दोस्तों आधे लोड पर हानि क्या हो जाती है? एक बटा चार हो जाती है। तो एक बटा चार को जब एक हज़ार से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा? दो सौ पचास वाट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो सौ पचास वाट। हानि कितनी होगी? दो सौ पचास वाट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा अग्नि अलार्म प्रणाली के भाग क्या है? अग्नि अलार्म प्रणाली होती है उसके भाग बताना है, इनमें से कौन कौन से हैं। ऑप्शन दे रखा, ऑप्शन ए दे रखा घंटी, पंखा, पंप, लैंप, हीटर आदि। बी दे रखा स्विच, सॉकेट, हीट, फ्यूज आदि। सी दे रखा हीटर, पंप, घंटिया, पंखा आदि। डी दे रखा धुआं और उष्मा डिटेक्टर, घंटिया, डीकैम पैनल, अलार्म पैनल, बैटरी। तो इनमें से अग्नि अलार्म प्रणाली के भाग बताना है आपको। फटाफट से बताओ इनमें से कौन सा करेक्ट आंसर होगा। तो दोस्तों अग्नि अलार्म प्रणाली के इनमें से भाग है धुआं और उष्मा डिटेक्टर, घंटिया, डीकैम पैनल, अलार्म पैनल व बैटरी। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है चुंबकीय अभिवाह की इकाई क्या है, अर्थात चुंबकीय फ्लक्स की इकाई बताना है। तो चुंबकीय फ्लक्स की इकाई क्या होती है? अभिवाह को फ्लक्स बोलते हैं, तो फ्लक्स की इकाई बतानी है, चुंबकीय फ्लक्स की इकाई बताना है। तो फटाफट से बताओ इसका चुंबकीय फ्लक्स की इकाई क्या होती है? हेनरी, टेस्ला, वेबर या वेबर मीटर। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वेबर होता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी दोस्त एक बार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। Thank you.